ओ मा, मीरी मा, प्यारी मा, मम्मा हमारे लिए कैसे अच्छाई में मदल देती है, उसको बेहद ही प्यारी तरीके से बताया हुआ है विजे जैन पेशे से पत्रिकार है, लेकिन लिखते बेहद ही प्यारा है तो मेरी जुबानी आप भी सुनिये, उनकी मा के उपर लिखी हुई ये प्यारी सी कवीता नमस्कार, मैं हूँ आर्थी गुपता, मा बहुत जूट बोलती है, सुभा जल्दी जगाने साथ बजे को आठ कहती है नहालो नहालो के घर में नारे बुलंद करती है, मेरी खराब तब्यत का दोश पुरी नजर पर मड़ती है छोटी-छोटी परिशानियों का बड़ा अमबार कर देती है, मा बहुत जूट बोलती है थाल बर खिला कर तेरी फूख मर गई है, कहती है, जो मैं नार हूँ घर पे, तो मेरी पसंद की कोई चीज उनसे नहीं पकती है मेरे मोटापे को भी कमजोरी की सूजन बताती है, मा बहुत जूट बोलती है दो ही रोटी रखी है रास्ते के लिए, बोलकर मेरे साथ तस लोगों का खाना पैक कर लेती है कुछ नहीं कुछ नहीं बोलकर नजर बचा बैग में छिपी शीशी आचार के निकलती है मा बहुत जूट बोलती है, टोका टाकी से जो मैं जुनजला जाओं कभी समझदार हो, अब कुछ न बोलूँगी मैं, कहकर वो रूट चाती है अगले ही पल पर चिंता में हिदायत होती है, मा बहुत जूट बोलती है तीन घंटे मैं ठेटर में ना बैट पाऊँगी, सारी पिल में तो टीडी पे ही आजाती है पाहर का तेल मसाला तबियत खराब करता है बहानों से अपने उपर होने वाले खर्च टालती है, मा बहुत जूट बोलती है मेरी उपलब्धियों को बढ़ा चड़ा कर बताती है मेरी उपलब्धियों को बढ़ा चड़ा कर बताती है सारी खामियों को सब से छपा लेती है उसके वरत, नारियल, धागे, फेरे, सब मेरे नाम तारीब समाली में कर बहुत शर्मिंदा करती है मा बहुत जूट बोलती है भूल भी जाओं दुनिया भर के कामों में उलज अपनी दुनिया में वो मुझे बला कब भूलती है मुझसा सुन्दर उसे दुनिया में कोई ना दिखे मुझसा सुन्दर उसे दुनिया में कोई ना दिखे मेरे चिंता में वो अपने सुख पे किनारे कर देती है मा बहुत जूद बोलती है मन सागर मेरा हो जाए खाली ऐसी वो गागर जब भी पूछो अपनी तब्यत हरी ही बोलती है उसके जाए हैं हम, उसकी संतान हैं हम हम भी रग रग जानते हैं दुनिया दारी में ना समझ वो भला कहां समझती है मा बहुत जूद बोलती है उसके फैलाए समानों में से जो एक उठा लूँ खुश होती ऐसे जैसे खुद पर उपकार समझती है मेरे चोटी सी नाकाम्याभी भी उसे उदास कर देती है सोच सोच अपनी तबियत घराब करती है मां हमीशा ही जूट बोलती है तो दोस्तों बताईएगा आपको ये कविता कैसी लगी और साथ ही ये भी बताईएगा कि आपकी मानी आपके भलाई के लिए ऐसा कौन सा जूट बोला था जो आपको बेहद ही प्यारा लगा था अगर इक विता अच्छी लगी हो तो इस पेज को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा अगर मेरी बोली में ना भी अच्छी लगी हो तो कविता पे ध्यान जरूर दीजेगा और लाइक और कमेंट जरूर कीजेगा धन्यवाद